हेलो स्टुडन्ट नमस्कार कक्सा पांच हिंडी तो बच्चे आप लोगों का एफे 3 की एक्जाम पुर्ण हो गई है तो अब हम एफे 4 की ओर जाएंगे बच्चो आप लोगों की एक्जाम अच्छी रही होगी मैंनत करते हूं आप लोग बहुत अच्छे तो आज हम सेặ्म बारा तक पूछा गया था अब हम 13 पार्ट करेंगे तो वैसले बाट का नाम है स्वच्च ताथ शङेन की सफाई कैसी रहनी उसके बारे में हम चर्चा करेंगे तो सफाई रखते समय में क्या-क्या ध्यान रखना है कैसी सफाई करनी है स्वच्छ जगत बनाना है सुन्दर जगत का निर्मार करना है उनके बारे में हम जानकारी प्राक्त करेंगे बच्चो तो आएए बच्चो अपने टेक्स्बुक की पैंसिल लिजी आतमें, ओके स्टुडान, तो हम पैंसिल लेंगे, जैसे मैं बोलती जा रहे हूं, और बीच में जिनके मैंने अर्थ लिखे हैं, वो भी आपको लिखना है, एक दिन, एक दिन अजे ने मोहन को अपने जन्मा दिन पर बुलाया, जन्मा दिन यानि की सालगिरा मोहन ने उसी उपहार में देने के लिए कहानियों की एक पुस्तक खरीदी, उपहार यानि की भेट, तोफा, जो आप बोलती हो, गिफ्ट, तो जन्मा दिन की दिन आप क्या देते हो, भेट देते हो ना, गिफ्ट लेते हो, तो वहाँ उसने एक क्या खरीदी थी, स्टोरी यानि की कहानियों की पुस्तक, उसी रंगिंज कागज में लपेटा और अजे के घर चल पड़ा, आप भी बच्चों किसी का जन्मा दिन होता है, फ्रेंस का, तब याप क्या करते हो, गिफ्ट पेपर उन पर फॉल्ड करते हो ना, इसी तरह वह भी रंगिंज कागज में उ मोहन अजे की गली में, गली यानि की मोहला, जो अमारी सेरी होती है, आप लोग बोलते हो रंगुच्राती में, उसके उपर क्या गिरा, एक केले का छिलका, छिलका यानि की जो फल का उपर का जो आवरण होता है, जो पैना हुआ होता है, उनके उपर जो छिलका था वो गिर ची ची कितनी बुरी आदत है शड़क पर छिलका फिकना मोहन ने मन में सोचा उसने छिलका उठाया और इदर उदर देखा हमारे पर कोई ऊपर कच्रा गिरता है तो हम भी ऐसे कहते हैं न इसी तरह अजय के मौले में पैर रखते हैं मौन के सीर पर केले का चिलका गिरा था इसलिए उसने क्या किया चिलका उठा कर इधर उधर देखा कुछी दूर में उसी एक कुडादान दिखाए दिया कुड़े दान यानि की कच्रा का डिबा जो कच्रा डालने का डिबा होता है जिनको आप इंगलीस में बोलते हो डस्त बिन उसने छिलका उसमें डाल दिया बहुत सा कुड़ा कुड़े दान के बाहर फैला हुआ था कच्रे का डिबा था तो भी कई लोग क्या करे थे बाहरी उनका कच्रा फेक रहे थे कोई कुड़े दान में डाल नहीं रहा था कुड़ा यानि की कच्रा वहां मक्या भी भीनक रही थी बच्चो बहुत सारा कच्रा होता है तो वहां क्या होता है मक्ही होती है मच्चर होती है भीनक रही यानि की उसके आस कच्रा फैकने से जो बद्बू आती है कच्रे में से वह थोड़ी दिर में सारी जगा फैल ले लगी उसने देखा नालियों में कुडे के कारण पाने भी रुका हुआ था बहुत कच्रा होता है तो जो घटर जवाब बोलते हुना घटर लाई तो उनको हिंदी में बोलते हैं नाली तो उस नाली में भी क्या था बहुत सारा कच्रा बढ़ा हुआ था मोहन ने नाग पर रुमाल रखे अजे के घर पहुंचा बहुत सारी बद्बू आ रही थी इसलिए मोहन ने किया क्या नाग क्या अंगी रुमाल लग दिया वहां अजे के ओर भी कई मित्र आये थे जन्मदिन था इसलिए अजे के घर बहुत सारी मित्र यानि की दोस्त फ्रेंड अजे ने मोहन को अपने मा की ओर पिता जी से मिलाया अजे ने अपने फ्रेंड मोहन को किस से मिलाया अपने मा यानि की मम्मी पिता जी यानि पपा से मिलाया अजे की दादी जो बीमार थी मोहन उन से भी मिलाया मोहन अजए के गर गया था सब से उनकी मुलाकाद करवाई मोहन उनसे भी मिला मेज यानि energy table table तेबल पर खाने की चीज रखी ती जिन पर बार बार मख्या आ जाती थी क्यों मख्या आजाती थी क्यूंकि हमारे माहलने में बहुत सारे गंकी होती है तो उनकी मक्या चार ओर फैलती है हमारे घर तक भी पहुचाती है और जो हमने जो खाने की चीज रखते है उन पर भी वो भीनकती रहती है क्या नगरपालिका इसे साफ नहीं करती? अजे तुमारे महल में इतनी गंकी क्यो? क्या नगरपालिका इसे साफ नहीं करती? तभी मोहन अजे को कहता है कि तुमारे गली में इतनी गंकी है तो क्या नगरपालिका साफ नहीं करने आती? अजे की माता जी ने कहा बेटा नगरपालिका की घाडी आया करती है जगा जगा कुडेदान भी है पर कुछ लोग उनमें कुड़ा नहीं डालते उसकी मम्मी कहती है बेटा नगरपालिका की घाडी यानि कि जो कुड़े दान डालने वाला जो घाडी वाला आता है वो तो आती है लेकिन जगर जगर जो लोग कुड़े दान पड़ा है तो भी उसमें कच्रा कोई नहीं डालता सब लोग बाहर ही फैक दे रहते हैं ये कुडा सड़क पर ही फैक देते हैं इसलिए यहां सफाई नहीं रहती तो इसी तरह student आपको भी ये धान में रखना है कि अगर आपके आसपास कुडा दान है यानि कि dust bean है तो हमें कच्रा किस में डालना है कुडे दान में हमें कुडा ऐसे ही जहां तहां नहीं फैक ना है अवश्यक जगा पे हमें ऐसे ही लगे तो कच्रा उठा के भी हमें उसमें डाल देना है स्वियम यानि कुद को खुटको आपको अच्छी तरह सफाई करने के लिए एलेक्ट रहना पड़ेगा इसी तरह इस पार्ट में स्वच्ता के बारे में प्लिनेस के बारे में बहुत जानकारी दी है तो आज हम सांती से इसका भाग एक समझेंगे और फिर से दूसरा पार्ट है जो हमारा दूसरा भाग वहाँ हम नेक्स्ट वीडियो में जानकारी लेंगे तो बच्चो थैंक्यू सुदान